हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः आप सभी का आपके अपने चैनल shiv Coaching Classes पर स्वागत है। class-12 Math NCERT में जो आपको समाकलन पढ़ा रहा हूं वो प्रश्नावली सेवन पी पॉइंट फोर में आज क्वेश्चन कराऊंगा। अब देखिए क्वेश्चन की मेथड बता रहा हूं, जैसे एक टाइप का क्वेश्चन है तो दो तीन क्वेश्चन यदि करा दे रहा हूं तो प्रश्नावली पूरा आप आसानी से कर पाओगे। चलिए तो स्टार्ट करते हैं। जैसा क्वेश्चन यहाँ पर दे के रखा है कि ऊपर भी आपका चरघातांकी और नीचे भी है, लेकिन नीचे अंडर रूट के अंदर है। आपको पता होगा स्टूडेंट कि नीचे है, इसको यदि टी माने तो ये हट जाए, लेकिन ऐसा प्रोसेस अभी हो नहीं पाएगा क्योंकि आप देख लो है ना, इसका अवकलन करोगे तो ये हटेगा नहीं, इसलिए ये मेथड तो लग नहीं सकता। तो अपन को करना क्या है, देखिएगा स्टेप आपको बताता हूँ, जिस स्टेप से बताऊंगा इसके जगह हमको कन्वर्ट करना है। कैसे कन्वर्ट करना है, जो भी अंडर रूट के अंदर है उसका अवकलन कर लेना है। क्या करना, अवकलन कर लेना है। तो तीन माइनस दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, फिर बीच प्लस एन कर देना है, ठीक। इसको आप दे दो समीकरण, आवश्यकता पड़ने पर इसको आगे हल करके समीकरण दे देंगे। तो फाइव एक्स प्लस सेवन, यहाँ पर एम कर दो, है ना, तीन का जीरो हो जाएगा, दो एक्स का एक्स का अवकलन एक हो जाएगा तो माइनस दो बचेगा, और एक्स स्क्वायर का माइनस दो एक्स हो जाएगा, प्लस एन हो गया, ठीक है, इतना क्लियर। इसको आप समीकरण एक दे दो और इसको समीकरण दो दे दो। अब इसमें x के गुणांकों की तुलना करेंगे, लेकिन पहले मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो पाँच एक्स धन सात, इधर मल्टीप्लाई कर दो तो माइनस दो एम माइनस दो एम एक्स प्लस एन, ठीक है। दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में क्या करेंगे, दोनों पक्षों में x के गुणांकों की तुलना करने पर, गुणांकों की तुलना करने पर तुलना करिए तो यहाँ पर x का कितना है अपने पास पावर में, गुणांक कितना है पाँच, तो पाँच हो जाएगा। इधर x का कितना है दो एम, तो माइनस दो एम बराबर पाँच हो गया। इसको आप समीकरण तीन दे दो, ठीक है। तो यहाँ से आप m का मान आसानी से निकाल सकते हो। यदि मैं कह दूँ m बराबर कितना आएगा, तो m बराबर आप कह दोगे माइनस दो को पक्षांतर कर तो माइनस पाँच बटे दो आ गया। अब यदि मैं देखूं कि अचर पद, तो यहाँ माइनस टू एम है, है ना, और स्टूडेंट कितना है n का मान प्लस एन, इधर कितना है आपका सेवन। तो देख लो ना भैया, माइनस टू एम बराबर पाँच है, तो यहाँ पर कर दो पाँच, पाँच धन एन बराबर सात, तो एन बराबर कितना आ जाएगा सात माइनस पाँच बराबर दो। अब m और n का मान समीकरण दो में रख दो, m व n का मान समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर स्टेप बाय स्टेप बताते चलता हूँ। तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स प्लस टू, कितना हो जाएगा five x plus seven equal m है तो एम रहने दो, एम का मान कितना आया आपका माइनस पाँच बटे दो, फिर स्टूडेंट माइनस दो माइनस दो एक्स हो जाएगा, प्लस एन यानी प्लस दो, मतलब इसके जगह हम इसको लिख सकते हैं। तो समीकरण एक से, समीकरण एक कितना है, आई बराबर ऊपर है, ऊपर है आपका दो एक्स धन सात, तो इसके जगह हमको पूरे को लिखना है, तो माइनस पाँच बटे दो माइनस दो माइनस दो एक्स धन दो बटे स्टूडेंट कितना है आपका अंडर रूट तीन माइनस दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर और डी एक्स हो गया। अब इसको अरेंजमेंट करेंगे, पूरे का समाकलन है, इसको अलग अलग करेंगे तो देखिएगा एक आपका माइनस पाँच बटे दो बाहर आएगा, ऊपर बचेगा माइनस दो माइनस दो एक्स बटे अंडर रूट तीन माइनस दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, ये डी एक्स हो जाएगा, प्लस यहाँ पे दो है तो दो बाहर ले लो, एक बटे अंडर रूट तीन माइनस दो x minus x square d x हो गया। अब इसको टी मानेंगे तो ऑलरेडी हट जाएगा, ठीक है, टी मानेंगे तो ऑलरेडी हट जाएगा, फिर रूट टी आ जाएगा। थोड़ा सा लंबा प्रोसेस है, चलते रहिए, आगे हल करते चलिए, ठीक है स्टूडेंट। चलिए पहले आप इसको हल कर लो और इसको हल कर लो, तो I one और आई टू आप मान सकते हो, ठीक है, सिंपल तरीके से, या कि आप दोनों साथ साथ भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, ठीक। तो यहाँ पर मैं मानूंगा, माना देखिएगा, माना तीन माइनस दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर बराबर टी मानोगे, तो इसका अवकलन हो जाएगा माइनस दो माइनस दो एक्स और इधर हो जाएगा d t upon d x. इधर डी एक्स को पक्षांतर कर दो तो कितना हो जाएगा माइनस दो माइनस दो एक्स डी एक्स बराबर डी टी हो जाएगा। यानी यहाँ पर इसको मैं चेंज कर दूंगा, देखिएगा थोड़ा सा चेंज करके लिखूंगा, चेंज करके लिखूंगा माइनस पाँच बटे दो, इसके जगह तो हट गया ये, तो डी एक्स की जगह डी टी हो जाएगा, यानी माइनस दो माइनस दो एक्स डी एक्स की जगह डी टी हो जाएगा, नीचे हो जाएगा रूट टी प्लस समाकलन। इसको देखो भैया दो है तो दो रहने दो, वन अपान, यहाँ पर कुछ देखो कॉमन आ रहा है, अंडर रूट है तो अंडर रूट, इन दोनों में से कुछ कॉमन आ रहा है क्या, देखिए a square two a b दे के रखा है, हमको ए प्लस बी या ए माइनस बी का होल स्क्वायर बनाना है, तो देखिएगा दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर, हम यदि मैं कह दूं यहाँ पे माइनस एक घटा दिया और एक जोड़ दिया, तो कोई परेशानी तो नहीं होनी चाहिए। क्यों परेशानी, क्योंकि जितना जोड़ेंगे उतना घटाएंगे। अब आप कहोगे सर कैसे आगे, कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो देखिएगा मेरे प्यारे भाई कि a square two a b मतलब टू एक्स, तब बी का मान एक ही होगा, तो बी स्क्वायर मतलब एक एक कम एक होना चाहिए, तो एक जोड़ दिया और एक घटा दिया। अब देखिए इसके आगे कितना आएगा, माइनस पाँच बटे दो रूट टी का समाकलन, तो देखिए ऊपर जाएगा तो माइनस एक बटे दो प्लस वन और नीचे माइनस एक बटे दो प्लस वन, प्लस दो है तो दो कर दो, यहाँ पर हो जाएगा अंडर रूट के अंदर तीन, तीन और एक जोड़ दो तो कितना हो जाएगा चार, कितना हो जाएगा चार, माइनस कॉमन ले लोगे तो आपका x प्लस वन का होल स्क्वायर बन जाएगा।
माइनस कॉमन लो तो a x square plus two x plus one, तो एक्स प्लस वन का होल स्क्वायर बन गया। अब ये यहाँ पे स्टूडेंट कुछ चीज़ें तो डायरेक्ट करना सीखो यार, कुछ चीज़ें डायरेक्ट करना सीखो, नहीं तो बहुत ही लंबा आएगा। दो एक कम दो तो कितना बचेगा, एक बटे दो, यानी टी की पावर एक बटे दो यानी रूट टी हो जाएगा, है ना, और नीचे भी एक बटे दो, दो से दो हो जाएगा कट। यहाँ पर बच्चा अब यहाँ पर एक स्टेप मैं फॉलो करूंगा और फिर डायरेक्ट सूत्र लगाऊंगा, इसको पूरा टी नहीं मानता रहूंगा। तो दो का वर्ग और यहाँ पर x प्लस वन का वर्ग, इसको मैं डायरेक्ट मान लूंगा कि x है, मतलब a है ये, मतलब एक टी मान लूंगा और डायरेक्ट हल कर दूंगा। ए स्क्वायर यू स्क्वायर का जैसे आप लोग पढ़े हो कि one upon x a one upon under root a square minus x square, तो साइन इनवर्स होता है ना, तो चलिए माइनस पाँच रूट टी, टी का मान रख दो तीन माइनस दो एक्स माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखना भैया इसका मैं डायरेक्ट लगा रहा हूँ, sine inverse x upon a होता है sine inverse, sine inverse x का मान एक्स धन एक है तो लगा दो, बटे ए, ए का मान दो हो गया प्लस सी, यही तो आंसर है, बिल्कुल सिंपल। अब इसको आप यू मानते, फिर डी यू के जगह डी एक्स के जगह डी यू लगाते, तो एक लंबी प्रोसेस होती, लेकिन कुछ चीज़ें डायरेक्ट करना है, ठीक है। तो देखिए स्टेप बाय स्टेप आपको करके दिखा दिया मैंने, और बस इसी टाइप के इस प्रश्नावली क्वेश्चन है, सभी के सभी इसी टाइप क्वेश्चन है, ज़्यादा कुछ नहीं स्टूडेंट। इसलिए अभी देखते हैं एक और क्वेश्चन जो कि आप लोग आसानी से समझ जाओगे। तो देख सकते हैं दूसरा क्वेश्चन है x plus eight upon under root x square plus two x plus five, हमने I equal कर लिया है, इसको पुराने प्रोसेस से करना है, सेम क्वेश्चन है, केवल अंक यहाँ चेंज है स्टूडेंट, तो आपको कंफ्यूज मत होना। और यहाँ पर सिंपल तरीके से अपन करते हैं स्टार्ट। तो यहाँ पर x धन आठ बराबर हमने क्या माना था, m का रो, और अवकलन कर दो नीचे के पद का, यानी एक्स स्क्वायर धन दो एक्स धन पाँच, और फिर इसको आप समीकरण एक दे दो और प्लस एन कर दो। अवकलन करोगे तो x धन आठ बराबर कितना आएगा प्यारे भाइयों, तो m बराबर यहाँ पर m इंटू एक्स स्क्वायर का टू एक्स, यहाँ पर x का अवकलन एक हो जाएगा दो बचेगा, पाँच तो लिखना नहीं है, पाँच का अवकलन जीरो हो जाएगा n, इसको आप समीकरण दो दे दोगे। इतना क्लियर। फिर इसका मल्टीप्लाई कर तो x धन आठ बराबर टू एम एक्स हो जाएगा, इधर प्लस टू एम हो जाएगा, प्लस एन हो जाएगा। अब हमने यहाँ पे क्या लिखा था कि दोनों पक्षों में, दोनों पक्षों में क्या करने पर x के गुणांकों की, x के गुणांकों की तुलना करने पर, x के गुणांकों की तुलना करने पर कर दो भैया। इधर टू एम बराबर यहाँ पर x का गुणांक कितना है, एक है, तो आप सिंपल तरीके से कर दोगे टू एम बराबर एक, तो आपको यहाँ पर यदि m बराबर कहा जाए तो एक बटे दो कर दोगे, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर टू एम प्लस एन अचर पद है, टू एम प्लस एन अचर पद है, इधर कितना अचर पद आठ है, तो आप कहोगे इसको समीकरण मान लो तीन दे देते हैं, इसको समीकरण चार दे देते हैं, तो टू एम का मान कितना है एक, एक धन एन बराबर आठ। तो आप ही बताओ भैया एन बराबर कितना हो जाएगा, आठ में एक घट जाए तो सात आ जाएगा। एम और एन का मान आ गया तो समीकरण दो में रख दो, समीकरण दो से, समीकरण दो से, समीकरण दो कितना है एक्स धन आठ बराबर एम की वैल्यू कितनी है आपके पास वन बाई टू और टू एक्स धन दो प्लस एन का मान कितना है सेवन। अब इसको हम समीकरण एक में रखेंगे डायरेक्ट, समीकरण एक से, कहाँ से, समीकरण एक से I equal, देखिएगा ना थोड़ा सा लंबा होगा स्टूडेंट क्योंकि ऐसे क्वेश्चन ही है, लेकिन यदि एक क्वेश्चन यदि आपसे बन गया ना फिर पूरे क्वेश्चन बन जाएंगे, ज़्यादा मेहनत करना ही नहीं पड़ेगा। तो कितना है आपके पास ऊपर एक्स धन आठ, एक्स धन आठ की जगह एक बटे दो, दो एक्स धन दो कर दोगे, धन सात बटे अंडर रूट में आपका पूरा का पूरा एक्स स्क्वायर धन दो एक्स धन पाँच और ये हो गया डी एक्स। मैथ का वीडियो बना रहा हूँ, आपको मेथड समझा रहा हूँ, हर एक टाइप के क्वेश्चन करा रहा हूँ, पूरे क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, एक टाइप के एक ही क्वेश्चन कराऊंगा। आप लोग फटाफट करते चले, मेथड यदि समझ जाएंगे सिंपल तरीके से आप हल कर पाएंगे। अलग अलग कर दो दोनों को, तो बीच में प्लस है, तो दो एक्स धन दो, नीचे वाला भैया कितना हो जाएगा एक्स स्क्वायर धन दो एक्स धन पाँच डी एक्स प्लस सेवन बाहर ले लो, one upon under root x square धन पाँच, सॉरी दो एक्स धन पाँच और डी एक्स हो जाएगा। इतना क्लियर प्यारे भाइयों। अब इसको हम टी मानेंगे, इसको क्या मानेंगे टी, तो माना एक्स स्क्वायर धन दो एक्स धन पाँच बराबर टी। अब कलन करोगे तो एक्स स्क्वायर का टू एक्स धन दो आ जाएगा और इधर d t upon d x हो जाएगा। फिर डी एक्स का पक्षांतर करोगे तो टू एक्स धन दो डी एक्स इधर आएगा तो इतना हो जाएगा, मतलब इसके जगह हम रख देंगे डी टी, क्या रख देंगे डी टी रख देंगे। क्लियर। तो यहाँ पे रखो वैल्यू भैया, सॉरी यहाँ पे रखना है, ठीक है। तो रखो कितना हो जाएगा I equal one by two, two x plus two की जगह डी टी कर देंगे अपान नीचे इसकी जगह टी माना तो टी कर देंगे, प्लस हो गया सेवन है तो सेवन रहने तो देखना यहाँ पे अरेंजमेंट कुछ कर रहा हूँ मैं, ए स्क्वायर अपने पास है प्लस टू ए बी है, तो एक जोड़ के और यहाँ पर वन प्लस चार कर दिया। अच्छा चार एक पाँच तो ही होता है, है ना, हमने ऐसा कर दिया, या कि एक जोड़ते और एक घटाते तो भी पाँच में घटाते तो चार ही आता भैया, जैसे हमने एक जोड़ा है और पाँच के बाद एक घटाते तो वही आता। क्यों? क्योंकि A square plus two A B plus B square, A plus B या ए माइनस बी का होल स्क्वायर अरेंजमेंट करना है, ये आपको सबको पता है। आप पूरे वीडियो देखो भैया तभी समझ पाओगे। रूट टी का समाकलन तो ऊपर जाएगा तो टी पावर एक बटे दो हो जाएगा माइनस में, तो प्लस वन और माइनस एक बटे दो प्लस वन, ये समाकलन हो गया। ये कैसे हो गया? रूट टी का समाकलन ऊपर जाएगा टी पावर माइनस एक बटे दो हो जाएगा, ऊपर जाएगा तो टी पावर माइनस एक बटे दो हो जाएगा, सिंपल तरीके से। चलिए आगे देखें तो ये बन चुका है आपका अंडर रूट एक्स धन एक का वर्ग और धन दो का वर्ग डी एक्स, ये हो गया ना। अब आपके पास फार्मूला होना चाहिए कि यदि स्टूडेंट आपके पास आ गया one upon x square plus a square का फार्मूला क्या होता है, तो आपके पास ये सब फार्मूला बनना चाहिए। तो यहाँ पर मैं करते चलता हूँ वन बाई टू, इधर हो जाएगा टी के पावर माइनस एक बटे दो, प्लस एक बटे दो और नीचे ये एक बटे दो हो जाएगा, दो एक कम दो, दो में घटेगा तो दो से दो क्या हो गया कट, ठीक है। फिर यहाँ पर प्लस सेवन हो गया। अब इसका फार्मूला लगाता हूँ one upon under t square या ए स्क्वायर का, तो क्या होता है लॉग कोष्टक शुरू, जो भी आपका x है तो जैसे x है तो x होता है, लेकिन x x धन एक है, कुछ चीज़ें डायरेक्ट करना सीखो। फिर अंडर रूट जो भी x की जगह है तो x धन एक का वर्ग तो वर्ग लगा दो, प्लस ए दो का वर्ग तो दो का वर्ग, प्लस सी समाकलन नियतांक है, प्लस सी समाकलन नियतांक है। चलिए तो आगे देखें कितना हो जाएगा भैया, ये रूट टी है ना, रूट टी है, धन सात है, लॉग है, ठीक है। इसको आप कर दो एक्स धन एक तो रहने दो, इसको तोड़ोगे तो a square plus two a b plus one plus दो दूनी चार प्लस सी, सी क्या है समाकलन नियतांक है, टी का मान रख दो, आपका आंसर आ चुका है। टी का मान कितना है भैया, टी का मान, तो टी का मान आपका है एक्स स्क्वायर धन दो एक्स धन पाँच हो गया, सेवन लॉग एक्स धन एक और अंडर रूट इसको प्लस में भैया x square plus two x plus five और प्लस सी समाकलन नियतांक। तो देखो दोनों क्वेश्चन मैंने जो कराया तो सेम मेथड की, सेम मेथड का है, बस अरेंज करना आपको आना चाहिए। अरेंज यदि आप कर पाते हैं तो सिंपल तरीके से इस प्रश्नावली के सारे क्वेश्चन आप कर लोगे, ठीक है। और आपको इस प्रश्नावली के कोई भी ऐसे क्वेश्चन नहीं है जो कि इससे हटके हो स्टूडेंट, ठीक है। सभी क्वेश्चन को मैंने देख लिया, एक ही टाइप का क्वेश्चन है, सबको अरेंज करना है आपको। पहला प्रोसेस क्या है, पहला प्रोसेस एक बार फटाफट एक बार देख लीजिए, इसी क्वेश्चन पे समझिए कि पहला प्रोसेस आपको करना क्या है, जो भी ऊपर का पद है उसको लेना है, जो भी ऊपर का पद है उसको लेना है, यम रखकर नीचे पद को अवकलन करना है, फिर एन एक एक्स्ट्रा पद लेना है, ठीक है, क्लियर इतना, फिर अवकलन कर लेना है। तो ये x धन आठ की जगह हम रखने के लिए ये सब चीज प्रोसेस करते हैं, समझ रहे हो प्यारे भाइयों कि x धन आठ की जगह, अब यदि इसको टी मानते ही हट जाता तो डायरेक्ट टी मान के हटा देती, लेकिन ऐसा पॉसिबल नहीं है, इसलिए x धन आठ की जगह हम अरेंजमेंट करने के लिए ये सब चीज करते हैं। इतना के बाद क्या करते हैं, m का मल्टीप्लाई करेंगे और दोनों पक्षों में x के गुणांक की तुलना कर देंगे। X के गुणांक की तुलना करने के बाद हम m और n का मान निकालते हैं और m और n का मान निकालने के बाद समीकरण दो में रखते हैं। समीकरण दो हमारा x धन आठ का मान कहलाता है, जो कि समीकरण एक में रखा जाता है।
समीकरण एक में रखने के बाद अपन इसको दो भागों में डिवाइड कर देते हैं, एक जो पहला पद है दूसरा पद, क्योंकि पहला पद इसको टी माने से हट जाता है, दूसरा पद अरेंजमेंट करना पड़ता है। तो ये इसकी लंबी प्रोसेस है। तो दो ही क्वेश्चन करा रहा हूँ, प्रश्नावली आपका कंप्लीट है, दोनों सेम मेथड के हैं, सभी क्वेश्चन इसी मेथड के हैं। आप लोग मेथड सीखें, क्वेश्चन आप लोग बुक से उठाएं और करते रहें, सॉल्व करते रहें स्टूडेंट। चलते हैं, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।